हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे dexorange syrup के बारे में। तो यह एक हेमोलाइटिक सिरप होता है। हेमोलाइटिक का मतलब होता है कि अगर किसी व्यक्ति का वजन बहुत कम है तो वजन को बढ़ाता है, और अगर किसी व्यक्ति को भूख नहीं लग रहा है तो भूख लगता है यह सिरप को खाने से, और खून को भी हमारा बढ़ाता है यह सिरप। गाइस, इस वीडियो में हम जानेंगे dexorange syrup के डिटेल्स, उसका यूज क्या होता है, उसका कंपोजिशन क्या होता है, और उसको आप कौन सा नाम से खरीद सकते हैं मेडिसिन स्टोर से, उसका डोज क्या रहता है, साइड इफ़ेक्ट क्या रहता है, हर एक हर एक चीज़ डिटेल्स से जानेंगे। इसको बच्चों में देना चाहिए या नहीं, प्रेग्नेंट वुमेन में देना चाहिए या नहीं, ओल्ड एज में देना चाहिए या नहीं, तो सभी चीज़ें डिटेल से जानेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, यह सिरप आपको 142 रुपया में मिल जाएगा, बहुत सस्ता होता है, 200 ml का रहता है यह। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस dexorange syrup के यूज के बारे में, डिटेल से जानेंगे किन किन प्रकार के प्रॉब्लम में इस सिरप को यूज किया जाता है। गाइस, यह एक हेमोलाइटिक सिरप है, तो इसको मुख्यतः यूज किया जाता है अगर किसी व्यक्ति को खून की कमी है, मतलब कि एनीमिया है, तब इस सिरप को यूज किया जाता है। जैसे कि किसी महिला का पीरियड के कारण से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जा रहा है तो उसको खून की कमी हो जा रहा है, तब इस सिरप को आप दे सकते हैं। या किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया है, उसका बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गया है, तब भी खून को बढ़ाने के लिए यह सिरप आप दे सकते हैं। और कोई पेशेंट है, उसको बहुत ज़्यादा वीकनेस लगता है, चलने फिरने से उसका सिर चकराता है, बेहोशी महसूस होता है, तो वो भी खून की कमी के वजह से होता है, तब भी यह सिरप को आप दे सकते हैं। और कोई व्यक्ति है बहुत ज़्यादा दुबला पतला है, तब भी उसका जो वेट है उसको बढ़ाने के लिए यह सिरप आप दे सकते हैं। और कोई व्यक्ति है उसको भूख नहीं लगता है, कुछ भी उसको खाने के लिए इंटरेस्ट नहीं होता है, भूख नहीं लगता है, तो यह सिरप आप दे सकते हैं। यह सिरप व्यक्ति किसी व्यक्ति को अगर भूख नहीं लग रहा है तो उसको भूख भी आएगा इस सिरप को यूज करने के बाद। और गाइस, कोई पेशेंट है उसको आयरन की डेफिशिएंसी हो गया हो और विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो गया हो, मतलब कि कमी हो गया हो, तब भी यह सिरप को उस व्यक्ति को दिया जाता है। और गाइस, किसी व्यक्ति का ऑपरेशन हुआ है, उस टाइम उसका खून का कमी हो गया है ऑपरेशन के टाइम, तो उस टाइम भी यह सिरप को उस व्यक्ति को दिया जाता है। तो जनरली आप इसको किसी भी तरह का एनीमिया में दे सकते हैं। किसी भी वजह से किसी व्यक्ति के बॉडी में खून की कमी हो गया है तो उसको ठीक करने के लिए यह सिरप आप दे सकते हैं। तो यह एक विटामिन टाइप का भी होता है, क्योंकि व्यक्ति का जो वेट कम होता है उसको भी इंक्रीज करता है और व्यक्ति को भूख नहीं लगता है, भूख को भी बढ़ाने में मदद करता है। तो इसको बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, बहुत लोग यूज करते हैं।
तो यूज को जानने के बाद हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसका जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट होता है उसके बारे में जान लेते हैं। नोजिया वोमिटिंग हो सकता है, व्यक्ति को कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है और उसको टेस्ट नहीं आएगा खाने पीने की चीज़ में, और व्यक्ति को नींद भी आ सकता है यह सिरप को लेने के बाद। तो यह इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट होता है। तो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। ठीक है, तो एडल्ट डोज के बारे में जान लेते हैं। इस सिरप को आप दिन में पंद्रह एम एल ले सकते हैं। तो इसको आप खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं और खाली पेट भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। तो छोटे बच्चों के लिए डोज के बारे में बात कर लेते हैं। अगर कोई बच्चा है दस साल का छोटा है तो उसके लिए अलग सिरप आता है। दस साल से बड़ा बच्चों को आप दे सकते हैं, पाँच एम एल दे सकते हैं दिन में एक बार। और कोई बच्चा पंद्रह साल से बड़ा है तो उसको आप दस एम एल दे सकते हैं दिन में एक बार। तो गाइस लास्ट में हम बात कर लेते हैं, यह प्रेगनेंसी में, ब्रेस्ट फीडिंग मदर में, ओल्ड एज में, सभी पेशेंट में यह सेफ होता है। सभी लोग को आप यह सिरप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.